कि यह कैसे हो आप सब आई होप आप सभी बहुत ज़्यादा अच्छे होगे सबसे पहले आपका भाई आप सभी इससे दिल से सौरी बोलेगा क्योंकि वीडियो लेट हो रही तो आज की वीडियो होने वाली है सबसे जबसे जबा है कारण आपका टैन्रफ बहुत जाएं और आप दो होमडी होजू को आज में प्रामिस करता हूं आपका अगर इस वीडियो का आपने अन तक देख लिया लाट्स तक देख लिया तो आपका जो हेयर फॉल हंड़ेट परसेंट स्टॉफ होगा मैं दो होम रिमेडी बताऊंगा जिसमें से एक करके भी दिखाऊंगा जो आपके डेंडर को पहली बार में ही पूरा रिमूब कर देगा और आपके हेयर को बह बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाए तो आपको कुछ नहीं करना इस वीडियो को अंत तक देखना और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना और अपने भाई को अगर इंस्टा पर फालो करना चाहते हो आपको लगाना रहता है तो उससे कोई प्रॉब्लम होगी नहीं अगर आपको पहुत पहुत ज़्यादा है यह फॉल हो रहा है तो आप बीना सोचे जाओ हिट से कराओ और अच्छे से ओलिंग करो जिससे आपका हेर फॉल भी श्टाओगा और आपके हेर भी अच्छे के रही सब्सक्राइए चाहा है तो जन में यह नहीं को घ heater होता है वं पहुत करते हैं बहुत जह जादा होगा तीसरा एसे 2006 में यह अदा थैंदर आनाही और आना ही आ ऐसे बहूत सारी चीजाय बहुत सारी निया अप उनके कराण आपका बहुत ज्यादा सिंपू यूज करना उससे भी आपका डेंडराफ आएगा तो ऐसी बहुत सारी मिस्टेक है जिससे डेंडराफ आता है तो आपको ये सम मिस्टेक विल्कुल स्टॉप करनी है और जो मैं चीज बता रहा हूँ दो चीजे जो उसको आपको 100 10 परसंट करनी है पहला आपको डेली धूप बिटामिन डी लेना है 15 से 20 मिनट डेली आपको लेंडरा आ गई तो आप डेली धूप सुवे की लो 9 वजे की 10 वजे से पहले 11 वजे से पहले ले सकते हो कोई रिक्षकत वाली वाद न क्योंकि विंटर है तो आपको डेली करने चाहिए इससे आपकी skin body hair health सब कुछ बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा जब यहाँ पर blood circulation बहुत ज्यादा बूश्ट रहेगा तो आपको डेंडर की problem होगी ही नहीं और guys diet अपनी जितनी हो सके उतनी अच्छी रखो green vegetable अपनी डाइट में add करो और fruits को भी add कर सकते और बाहर की चीज़े कूड़ा है मेरे बाई हाँ कूड़ा है तो कूड़ा खाना बंद करो अगर इसको खाओगे तो आपका hair fall तो होगा ही होगा हेल्थ की problem आएगी immune system आपका बहुत ज्याद तो उसके लिए आपको ज्यादा कुछ नहीं लेना आपको सब से पहले सरसो का तेल mustard oil घर में हर एक घर में होता है तो mustard oil सरसो का तेल लेना है उसमें आपको आधा नीवू कट करके बस निचोड़ देना है और अच्छे से उसको आपको mix करना है आपका paste हो गया ready इसको आपक कर उसके एक घंटे पहले अपने scalp में इस याद रखना इस scalp में अच्छे से पूरे अच्छे से लगाना है करें आप इसको एक घंटे के लिए छोड़ देना एक घंटे वाद आप हाँ कोई भी एंटी डेंडर्फ सेंपू हाँ मैं बोला हूं इसलिए आप मेल सेंपू अगर यूज करोगे तो प्लीन नहीं होगा तो आपको इसके लिए एंटी डेंटरब कोई भी जो भी आप यूच करते हो उसको यूच करना है अच्छे से वास कर लेना है आप देखना रिजर्ट आपको 100% अच्छा मिलेगा वैस आप इस रेमेडी को करना जो की बहुत ज़्यदा एजी है और करने के मिला ना आधा नहीं हो इसमें भी कट करके मिक्स करना है और याद खने वाला कपूर आता है तो आपको इसमें एक कपूर मतर के दाने के इतना कपूर इसमें मिक्स करना है तीनों अच्छे से मिक्स करना है अपने हेयर में जब सेंपू करने जाओ उसके एक घंटा पहले कोई भी problem नहीं है अगर ज्यादा डेंडर नहीं तो आप एक बार ही करो और बहुत ज्यादा डेंडर तो टू टाइम कर सकते हो और आप इसको पहली बार में ट्रस्ट करो मेरे पहली बार जब आप करोगे तो आपका पूरा डेंडर रिमूब हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है रिमूब होने के बार डेंडर आता है यह डेंडर फिर आ जाता है तो आप इसको करें बहुत ही अच्छा रिजेट मिलेगा और लास्ट में मेरे भाईयों को एक बोनस टिप्स देंगा जो मोस्ट इंपोर्टेंट है आप इसको विल्कुल स्टॉप कर दें इसको आप DifBen hardships अलदी हो सके इस वीडिएो को देखने के वाद हमिस थोड़ी त्सब्स लाइक चे ले तूइन हजार तो विडियो मैं नीव वीडियो डाल दूंगा तो मिलते हैं नीव वीडियो में तब तक लिए टेक क्या है लव यू आल